असलाम अलेकुम फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब कुछ टेस्टी और चटपटा खाने का दिल करें तो ये जटपट बन जाने वाली चटकारा चिकन की ये रेसिपी आपके लिए बहतरीन आप्शन हो सकती है इसे बनाना बहुत ही आसान है इसमें हमने ना गरम मसाले का यूज किया है और ना ही प्यास टमाटर अद्रक का इस्तिमाल किया है इसे आप कम टाइम और कम इंग्रीडेंट से बना कर फटा फट सर्फ कर सकते हैं ये इतना टेस्टी और जूसी बन के तैयार होता है कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं यह हमने ले लिया है चीकेन 700 ग्राम और इसमें देखिया हमने कट लगा दिया है अब इसमें कुछ मसाले याट करेंगे एक बड़ा चमच नीभू करस एक चोटा चमच करश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चमच कुटी हुई धनिया दो चमच कुटी हुई लाल मिर्च या अपने टेस्ट के मुताबिक डालेंगे अधा चमच हल्दी पाउडर एक बड़ा चमच फ्रेश लसन और हरी मिर्च को दरदरा पीस के ले लिया है इसे फ्रेश पीस के लिए तब ही टेस्ट बहुत अच्छा आएगा टेस्ट के मुताबिक नमक अट करेंगे अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अगर आपके पास टाइम हो तो चाहें इसे मैरिनेट होने के लिए भी रख सकते हैं मुझे जल्दी बनाना है तो डेरेक्ट बना रही हूँ चिकन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है अब कुकिंग प्रोसेस की तरफ चलते हैं यहां हमने दो बड़े चम्मच सरसू का तेल डाला है तेल आप कम जादा कर सकते हैं अब चिकन को अच्छी तरह से पूरे कडाही में फैला देंगे यह जो नीचे पानी बचा था उसे भी आट करेंगे हमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने नमक आट किया था उससे भी पानी निकला है कवर करेंगे और लो फ्लेम पे दस मिनट तक पका लेंगे दस मिनट हो गया है चलिए देख लेते हैं चिकन से देखिए कितना जादा पानी निकला है अब फ्लेम को फुल करेंगे और चिकन में जितना पानी है उसे सुखा लेंगे और इसे में चिकन कुख भी हो जाएगा देखिए पानी सूख गया है और इसी तेल में चिकन को तेज आज पे फ्राई कर लेंगे चिकन को हमने तेज आज पे फ्राई कर लिया है अब बारी कटी हुई धन्या डालेंगे और मिक्स करेंगे अब चटपटा और चटकारेदार चिकन बनके रेडी है इसे चूले सूतार लेंगे और दिशाउट कर लेंगे तो आपने देखा फ्रेंड्स इसे बनाना कितना आसान है और ये कितने कम इंग्रीडियन से बनके रेडी हो गया है इसे आप स्टार्टर के तौर पे भी इस्तिमाल कर सकते हैं बारी कटी हुई धन्ये से गार्निश करेंगे इसे हमने ओनियन, रिंग्स और लेमन के साथ सर्प किया है इसे देखकर तो आपके भी मुह में पानी आ गया होगा इसे जब नीबु निचोड़ कर खाएंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे उमीद है नान वेज लवर के साथ शेयर कीजिएगा चलिए अब दिखाती हूँ चिकन कितना अच्छा कुख हुआ है यह देखिए अंदर से कितना जूसी है और बहुत साफ्ट है इसे इस तरह से खाएं वाव मज़ा आ जाएगा ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक् वीडियो देखने का आपका बेहर शुक्रिया अपना ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज